हेलो गाइस, मेरा नाम है शुभम, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। ये है मेरे पास Realme की तरफ से new smartphone Realme 9 Pro smartphone और इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बहुत सारे हिडन फीचर और tips and tricks देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि कैमरा के अराउंड रिंग लाइट वाला फीचर, स्मार्ट स्लाइड बार और स्मार्ट मोशन का फीचर, मतलब बहुत सारे आपको फीचर देखने को मिल जाते हैं। आज की वीडियो में उसी के बारे में बात करने वाले हैं। Realme 9 Pro के अंदर आपको कौन सी सेटिंग और कौन कौन से tips and tricks और हिडन फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर आप Realme 9 Pro ले रहे हैं या लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करते रहिएगा, आपको सभी फीचर के बारे में पता लग जाएगा Realme 9 Pro के। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाले है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करते रहिएगा। आगे जाके वीडियो में वैल्यू लगे तो लाइक कर सकते हैं और चैनल पर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले फीचर की बात किया तो आपको आइकन कस्टमाइजेशन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है। जी हाँ, होम स्क्रीन में प्रेस एंड होल्ड करेंगे और आइकन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखते हैं आइकन का आपको शेप चेंज करना है, या इस टाइप में चाहिए या आपको सर्कल टाइप में चाहिए या आपको चाहिए कस्टम। यहाँ पे बहुत सारे कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं, बहुत सारे आपको शेप देखने को मिलेंगे। जो भी आपको शेप पसंद आता है वो आप इसमें सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे देखने को मिलेगा आर्ट प्लस आइकन, इस पर ऑन करते देखते हैं आइकन का देखते हैं लेआउट आपको चेंज देखने को मिलता है, थोड़ा अपने हिसाब से कस्टमाइज वगैरह कर देता है। नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो यहाँ पे देखते हैं आइकन को यहाँ पे छोटा बड़ा या मीडियम लार्ज आप कर सकते हैं, यहाँ से देखते हैं तो ये भी कस्टमाइजेशन देखने को मिलती है। सो ऐप, इसको ऑफ कर देंगे तो आपके जो भी ऐप होंगे उसके आइकन के नेम शो नहीं करेंगे। और यहाँ पे एक चीज़ और आपको देखने को मिलती है, यहाँ पे देखते हैं आइकन के जो नेम होते हैं उसका भी यहाँ पे साइज छोटा बड़ा लार्ज आप मीडियम कर सकते हैं। तो यहाँ से अप्लाई कर दीजिए और वो ये आपके होम स्क्रीन पे अप्लाई हो जाएगा। तो कुछ इस टाइप में आपको देखने को मिलेगा। अगले चीज की बात को तो वो तो अलग ही लेवल का आपको फीचर देखने को मिलता है। यहाँ पे आप देखते हैं वॉलपेपर सेक्शन में जाएंगे। वॉलपेपर सेक्शन सभी फोन में होता है, जैसे कि आप देखते हैं लाइव वॉलपेपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्रेस एंड होल्ड करके चेक भी कर सकते हैं कि किस प्रकार से चेंजेस होने वाला। लेकिन इसके अंदर एक फीचर और देखने को मिलता है, जैसे थर्ड नंबर पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे क्रिएट your own wallpaper. अब यहाँ पे आपको दिखाता हूँ क्या कुछ फीचर देखने को मिलता है। अब मैं मान लीजिए एक फोटो क्लिक कर लेता हूँ, यहाँ पे मैंने किया एक फोटो क्लिक, क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैंने इसको किया यस। अब देखना क्या करेगा, ये एक वॉलपेपर क्रिएट करके देगा इसी कलर के रिलेटेड मिलते हुए। ये काफ़ी अच्छा फीचर लगा यार, ये मेरे को शायद तक रियलमी वाले डिवाइस में यार फोटो क्लिक किया और उसी उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे फोटो निकाल के देगा, जो भी वॉलपेपर यहाँ से क्रिएट करके देगा और इसी से अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई कर सकते हो। लिटरली ये काफ़ी अच्छा फीचर देखने को मिलता है इस फोन के अंदर। नेक्स्ट उस फीचर की बात की जाए तो यहाँ प्रेस एंड होल्ड करते हैं और यहाँ पे मोर सेक्शन पे चले जाते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है ऐप ड्रॉवर मोड। जी हाँ, जैसे कि मैं स्टैंडर्ड मोड पे करता हूँ, अप्लाई करता हूँ और स्विच पे क्लिक करता हूँ तो थोड़ा ये टाइम लेगा। उसके बाद आपका ड्रॉवर मोड यहाँ से डीएक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ से कर रहा हूँ तो ड्रॉवर मोड यहाँ पे नहीं आ रहा, देखते स्वाइप कर रहा हूँ। और इसको एक्टिवेट करने के लिए यहीं पर आपको जाना होगा मोर सेक्शन के अंदर और यहाँ पर ड्रॉवर मोड पर अप्लाई कर दीजिए, स्विच पे क्लिक कर दीजिए और आप में ऐप ड्रॉवर वापस से एक्टिवेट हो जाएगा। देखते हैं ऐप ड्रॉवर इसके अंदर एक्टिवेट हो चुका है। नेक्स्ट फीचर की बात करें तो वो भी आपको पिंच आउट करते ही जैसे ही मोर सेक्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे जो कि बाकी सारे फोनों में। सबसे पहले डबल टैप टू लॉक का फीचर इसमें देखने को मिलता है। डबल टैप करके यहाँ से लॉक कर सकते हैं अपने फोन के अंदर इस फीचर को अनेबल करके।
नेक्स्ट उस फीचर की बात किया तो हम चलते हैं मोर सेक्शन में और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है swipe down to home screen. इस पर क्लिक करेंगे, नोटिफिकेशन ड्रॉवर पर कर लेता हूँ तो यहाँ से स्वाइप करूंगा तो नोटिफिकेशन ड्रॉवर आपका ओपन होएगा। तो जो भी यहाँ पे आप सेलेक्ट करके रखेंगे वो यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको और भी कुछ दिखा देता हूँ यहाँ पे, जैसे कि नोटिफिकेशन ड्रॉवर की जगह मैं यहाँ पे करता हूँ ग्लोबल सर्च, तो यहाँ पे मैं स्वाइप करूँगा तो ये ऑटोमेटिक सर्च बार यहाँ पे ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट कुछ फीचर की बात की है तो वो मिलेगा आपको यहीं पे मोर सेक्शन में और यहाँ पे आपको देखने मिलेगा नीचे की ओर आप स्क्रॉल करेंगे तो रेस टू एक वेक का फीचर देखने को मिलता है। इसको अनेबल करने के बाद अब ये दिखाता हूँ किस प्रकार से वर्क करता है। आप देखते हैं मैं फ़ोन को जैसे ही थोड़ा सा सेक करूंगा, मतलब थोड़ा सा, मतलब बटन को प्रेस नहीं करना, ऑटोमेटिक आपका स्क्रीन ऑन हो जाएगी। मतलब उसको पता लग चुका है अपने फ़ोन को यूज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन ये ऑटोमेटिक ऑन कर देता है। तो ये आपको देखने को मिलता है रेज टू वेक वाला फीचर। और यहाँ पे देखने को मिलता है आइकन पुल डाउन गेस्चर, इसको मैंने इनेबल किया हुआ है, जैसे कि इसको मैंने ओके कर दिया। अब इसको मैं दिखाता हूँ यूज कैसे होता है ये फीचर। होम चलते हैं होम स्क्रीन पर, तो यहाँ पे देखते हैं लेफ्ट से राइट से की ओर स्वाइप करूंगा तो यहाँ पे देखते हैं ऑटोमेटिक सारे आइकन यहीं पे मुझे देखने को मिल चुके हैं। मतलब वन हैंडेड अपने फोन को एक्सेस करना चाहता हूँ, सारे ऐप एक्सेस करना चाहता हूँ, तो ये आपको देखने को मिलता है आइकन पुल डाउन वाला फीचर भी आपको यहाँ पे ही देखने को मिलता है, जिसका नाम है लॉक स्क्रीन शॉर्टकट। इस पे एनेबल कर देते हैं। अब आपको पता ही लग रहा है लॉक स्क्रीन के शॉर्टकट को आप कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि नन पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे लॉक स्क्रीन पे मुझे ये चीज़ नहीं देखने को मिली। जैसे कि मैं करता हूँ तो यहाँ पे मुझे ये देखते हैं आइकन यहाँ पे रिमूव हो चुका है, ओनली फॉर कैमरा का ऑप्शन देखने को मिलता है। और यहाँ पे गूगल असिस्टेंट कर देंगे तो ऑटोमेटिक गूगल असिस्टेंट यहाँ पे ऐड हो जाएगा आपके लॉक स्क्रीन के अंदर। तो इसको ऑफ ऑन ऑफ करने का यहाँ पे फीचर दिया हुआ है, जिसे आप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। नेक्स्ट कुछ फीचर की मैं बात करूँ तो वो आपको देखने को मिलता है ग्लेंस फॉर रियलमी, जो कि इसका रियलमी का वॉलपेपर होता है, लॉक स्क्रीन पे चेंज वगैरह होता रहता है। तो ये इसको ऑफ करना है तो ऑफ कर सकते हैं, ऑन करना है तो यहाँ से ऑन भी आप कर सकते हैं। अगले फीचर की बात की जाए तो वो मिलता है आपके मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आप जाएंगे यूजर एंड अकाउंट के अंदर। इसके अंदर आपको देखने को मिलता है एक मल्टीपल यूजर का, मतलब एक फोन के अंदर आप दो फोन यूज करना चाहते हैं तो वो भी इस फोन के अंदर आप कर सकते हैं। मतलब एक ही फोन होंगे और आप दो चीज वहां पे यूज कर पाओगे। तो ये आपको देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट फीचर की बात की है तो वो आपको देखने को मिलता है अबाउट फोन के अंदर। अबाउट फोन के अंदर भी फीचर है क्योंकि इसमें Realme UI 3.0 है। और यहाँ पे हमें देखते हैं रैम पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे रैम एक्सटेंड करने का फीचर देखने को मिलता है। अगर आपने छह जीबी बाय किया है तो यहाँ पे देखते हैं तीन जीबी रैम एक्सटेंड करने का फीचर देखने को मिलता है और फाइव जीबी भी रैम एक्सटेंड वगैरह आप कर सकते हैं। तो अगर आप मल्टीटास्किंग वगैरह का ज़्यादा यूज है, मतलब गेमिंग वगैरह ज़्यादा करते हैं, तो इसको रैम एक्सटेंड वाले फीचर को ऑन कर लीजिए और क्या आपकी थोड़ी परफॉर्मेंस इनहेंस हो जाएगी। नेक्स्ट कुछ फीचर की बात की है तो वो आपको देखने को मिलता है सिस्टम सेटिंग के अंदर। इसमें काफ़ी सारे फीचर आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहले फीचर की बात की जाए तो वो देखने को मिलता है ये बॉल वाला फीचर। इस पर क्लिक करता हूँ और इसको अनेबल कर देता हूँ तो यहाँ पे ऑटोमेटिक एक बटन ऐड हो जाएगा। यहीं से बैक कर सकते हैं और इसको अपने हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। मान लीजिए टैप मेन्यू पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे अब यहाँ पे बटन देखने को मिलेंगे, होम स्क्रीन, लॉक स्क्रीन, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो असिस्ट बॉल का भी यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से इसको मतलब कितना आपको ऑप्टिकल रखना है वो भी यहाँ पे आप कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं इस फीचर को ऑफ कर देता हूँ और हम चलते हैं बैक फीचर। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है गेस्चर एंड मोशन का ऑप्शन। ये फीचर काफ़ी ज़्यादा कमाल का फीचर है, आपको दिखाता हूँ कैसे वर्क करता है। गेस्चर होम स्क्रीन पे जाता हूँ, इनको ऑन कर देता हूँ।
और यहाँ पे अपना गेस्चर भी आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि डब्लू पे क्या ओपन होना चाहिए, जो भी ऐप, जैसे कि आपको दिखाता हूँ, ये मैंने ऑन कर दिया, अपने लॉक स्क्रीन पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं ओ प्रेस कर देता हूँ, ओ किया तो ऑटोमेटिक कैमरा ओपन हो चुका है ना। इसी प्रकार से आपको ये फीचर देखने को मिलता है। जैसे कि यहाँ पे आपने वी प्रेस करेंगे तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी। जैसे कि मैं इसको लॉक स्क्रीन पर जाता हूँ और यहाँ पे वी कर देता हूँ स्वाइप, तो ऑटोमेटिक ये फ्लैश मेरी ऑन हो चुकी है बिना मेरे को कुछ किए, मतलब गेस्चर की मदद से। तो ये फीचर आप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। व्हाट्सएप वगैरह भी यहाँ पे आप ऑफ कर सकते हैं। थ्री फिंगर से आप स्क्रीनशॉट वगैरह भी ले सकते हैं इस फोन के अंदर, और फुल स्क्रीनशॉट लेना तो वो भी आप ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ से बहुत फुल स्क्रीनशॉट लेना है तो वो भी इसके अंदर आप ले सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इसको भी हम करते हैं बैक। नेक्स्ट फीचर भी आपको देखने को मिलता है यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन। जी हाँ, इस फोन के अंदर आप बिना बटन के भी अपने फोन को यूज कर सकते हो। सबसे पहले बटन को यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो, जैसे बैक बटन इस साइड में देखने को मिलता है तो इसको राइट साइड में भी आप सेट कर सकते हो। तो जो भी आपको करना है तो यहाँ पे कर सकते हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पे गेस्चर पे क्लिक करेंगे तो आपका बटन ही हाइड हो जाएगा। जैसे कि यहाँ से आपको बैक करना पड़ेगा, जैसे आईफोन वगैरह में आपने देखा है, तो कुछ इस टाइप में आपको सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है। नेक्स्ट कुछ फीचर की बात किया तो यहाँ पे वन हैंडेड मोड का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको ऑन कर दीजिए और यहाँ से नीचे की ओर थोड़ा सा मैं करता हूँ तो वन हैंडेड में अपने फोन को यूज कर सकता हूँ सारे फीचर्स को, ठीक है। तो एक हाथ से अपने फोन को यूज करना चाहते हैं तो इसके अंदर वन हैंडेड मोड का फीचर भी देखने को मिल जाता है। और एक कमाल की चीज़ आपको और दिखाता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे सिस्टम सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एजिबिलिटी मेनू कहाँ गया भाई, एजिबिलिटी के अंदर जाते हैं और एजिबिलिटी मेनू के अंदर जाते हैं और इसको हम कर देते हैं ऑन और अलो। तो यहाँ पे देखेंगे ओके करेंगे तो यहाँ पे एक बटन ऐड हो चुका है जिसमें काफ़ी सारे फीचर आप एक्सेस कर सकते हैं। मतलब क्विक एक्सेस का फीचर भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, volume down, brightness up down, ये सब कुछ आप इसी एक यहाँ से इसमें भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस बटन को भी ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। फुल स्क्रीन के अंदर मतलब वन हंड्रेड आपका मोड हो जाएगा ये। नेक्स्ट कुछ फीचर की बात की जाए तो इस फोन के अंदर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का फीचर भी देखने को मिल जाता है। मतलब कोई भी थर्ड पार्टी ऐप की जरूरत नहीं है। अगर फ्री फायर या बीजीएमआई जैसी गेम प्ले करते हो, अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना है तो इसमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग का भी फीचर इनबिल्ट देखने को मिलता है रियलमी की तरफ। कुछ फीचर की बात की जाए तो इसमें हम बात करते हैं कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में। जी हाँ, मोबाइल की सेटिंग में जाइए और यहाँ पे स्पेशल फीचर के अंदर जाइए और विंडो वाले, जैसे कि मैंने इसको ऑन किया हुआ, जैसे कि ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है छोटी सी विंडो में। जैसे कि आपको दिखाता हूँ ये क्रोम है, क्रोम को मैंने ओपन कर लिया और यहाँ से भी आप फ्लोटिंग विंडो का यूज कर सकते हैं। फ्लोटिंग विंडो में गए तो छोटी सी विंडो में आ जाएगा और इसको करेंगे तो इस प्रकार से छोटा बड़ा भी इसे कर सकते हैं। छोटी सी विंडो में इसको यूज कर सकते हैं और आपका अदर वर्क भी कर सकते हैं। और इधर आप करेंगे तो ये आपका इस प्रकार से इधर ड्रॉप हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप छोटी सी विंडो में किसी भी ऐप का यूज करना चाहते हैं तो इस फोन के अंदर आप कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए हम करते हैं इसे एग्जिट और नेक्स्ट हम करते हैं मोबाइल की सेटिंग में और यहाँ पे देखने को मिलेगा स्पेशल फीचर का ऑप्शन और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा स्मार्ट स्लाइड बार का ऑप्शन। इसके मैं अनेबल कर देता हूँ तो यहाँ पे एक शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा। आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे देखते हैं एक शॉर्टकट क्रिएट हो चुका है जिसके अंदर आप काफी सारे ऐप को क्विक एक्सेस वगैरह यहाँ से कर सकते हैं। जो भी आपके लाइब्रेरी में ज़्यादा ऐप्स यूज होते हैं तो यहाँ पे कर सकते हैं और यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं जो ऐप्स आपकी ज़्यादा यूज होती हैं जिन्हें आप क्विक एक्सेस वगैरह करना चाहते हैं। तो यहाँ पे स्मार्ट स्लाइड बार का ऑप्शन देखने को मिलता है, ये देख सकते हैं इस प्रकार से।
तो फिलहाल के लिए इसको हम करते हैं एग्जिट और हम चलते हैं बैक। और यहाँ पे देखने को मिलता है एक सिंपल मोड का ऑप्शन, इसको अब एंटर पे कर देंगे तो ये सारे ऐप और फ़ॉन्ट एक ही बारी में लार्ज हो जाएंगे। जैसे कि आप देखते हैं कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। तो ये आपको देखने को मिलता है सिंपल मोड। इस फोन के अंदर सिंपल से फीचर देखने को मिलेंगे, सारे फीचर रिमूव हो जाएंगे। मतलब किसी को फ़ोन ज़्यादा नहीं चलाना आता तो उसको सिंपल मोड में एक्टिवेट करके दे सकते हैं। फ़ोन वगैरह करना हो, छोटे मोटे फीचर इसमें एक्सेस वगैरह कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर आपको देखने को मिल जाता है। वो आपको देखने को मिलता है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस मोड के अंदर। जी हाँ, इसके अंदर आपको डार्क मोड का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको ऑन करने के बाद आपको डार्क मोड आपके फोन में एक्टिवेट हो जाएगा। देखते हैं कुछ ब्लैकिश टाइप में आपको देखने को मिलेगा। सारी चीज़ें यहाँ पे ब्लैकिश टाइप में हो जाएगी जो भी आप सेटिंग वगैरह ओपन करेंगे। और यहाँ पे इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में जाके मोर डार्क सेटिंग में जाके इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। मान लीजिए आपको थोड़ा सा कम यहाँ पे डार्क मोड चाहिए, थोड़ा और भी कम चाहिए आपको डार्क मोड, तो जिस हिसाब से आपको अच्छा लगे उस डार्क मोड को आप ऑन कर सकते हैं। मुझे डीप ब्लैक वाले डार्क मोड अच्छे लगते हैं तो मैं इसको यूज करता हूँ, तो इसको यूज करना कर सकते हैं। नेक्स्ट कुछ फीचर की बात किया तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आई कंफर्टेबल मोड। इसको ऑन करने के बाद जैसे कि आपके फ़ोन आंखों में पानी वगैरह ज़्यादा आता है तो इस मोड का यूज़ करके रखिए, मतलब इससे आपकी आंखों पर थोड़ा कम असर पड़ेगा। फिलहाल के लिए इस डार्क मोड को मैं ऑफ कर देता हूँ। तो ये इसलिए मोड बनाया गया। फिलहाल के लिए मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, अगर आपको यूज करना है तो कर सकते हैं। नेक्स्ट देखने को मिलता है वीडियो कलर मोड को इन्हांस करने का फीचर। जी हाँ, इसके अंदर कलर को वगैरह को इन्हांस कर देता है। इस फीचर को ऑन करने के बाद ये शो भी कर रहा है कि देखते हैं इसको ऑन करने के बाद कुछ इस प्रकार के आपको कलर वगैरह देखने को मिलेंगे। तो इसका यूज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट कुछ फीचर की बात की जाए तो वो आपको देखने को मिलता है स्क्रीन रिफ्रेश रेट का फीचर। जी हाँ, इसके अंदर आपको पता है कि यहाँ पे 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। हाई पे कर देंगे तो 120 हर्ट्ज पे आपका ये स्मूथ चलेगा और बहुत ज़्यादा स्मूथ चलेगा यार आपका फोन, मतलब मक्खन की तरह चलने लगेगा फोन। लेकिन थोड़ी बैटरी ज़्यादा कंज्यूम करेगा, इस बात का थोड़ा ध्यान रखना। इसीलिए कह रहा हूँ इसको रिफ्रेश रेट को ना यहाँ पे आप कर दीजिए ऑटो पे। जब भी 120 हर्ट्ज की जहाँ पे सपोर्ट करता होगा ऑटोमेटिक 120 हर्ट्ज पे चलेगा, जहाँ पे 60 हर्ट्ज पे होगा ऑटोमेटिक 60 हर्ट्ज पे। नेक्स्ट फीचर की बात की तो वो आपको देखने को मिलता है यहाँ पे सेटिंग के अंदर प्राइवेसी का ऑप्शन। प्राइवेसी के ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पे काफी सारे कमाल के फीचर देखने को मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ऐप लॉक लगा सकते हैं, मतलब कोई भी ऐप डाउनलोड करने के लिए इसका खुद का ही ऐप लॉक का फीचर देखने को मिलता है, तो ये आप लगा सकते हैं किसी भी ऐप पे। और हाइड ऐप का भी फीचर देखने को मिल जाता है। अब ये फीचर काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जैसे कि मेरे को अमेजोन का हाइड करना है। अब हम चलते हैं सेटिंग पे, यहाँ पे आप कुछ भी लगा दीजिए, जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए सेवन एट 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 लगा देता हूँ मैं सब में, ठीक है, यूज कर लेता हूँ और यहाँ पे एट एट कर देता हूँ, तो ये हो चुका है। और फिलहाल के लिए यहाँ पे कुछ भी लिख दीजिए, सी की ओ लिख देता हूँ, ये हो गया मेरा। और यहाँ पे सेटिंग में जाता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ हैज। अब यहाँ पे अपना पासवर्ड क्रिएट कर देता हूँ वापस से और यहाँ पे हैज कर देता हूँ और यहाँ पे मैंने किया ओके, तो ये हो चुका है डन। अब ये देखते हैं मैंने ऐप को हाइड कर दिया। अब इसको मेरे को शो करने के लिए यहाँ पे ढैलर में जाना पड़ेगा, मतलब ये किसी को पता ही नहीं लगता है। देखते हैं हैज एट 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 और हैज, तो भाई एक एट लगाए, एक और एस लगा के और हैज लगाता हूँ। जो भी आपने हाइड ऐप कर रखे हैं वो यहाँ पे आपको शो करने लगेंगे, है ना, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़।
तो ये फीचर आप यूज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। फिलहाल के लिए हम इस फीचर को ऑफ कर देंगे बाद में। नेक्स्ट कुछ फीचर की मैं की बात किया तो इसके अंदर आपको फोकस मोड का भी फीचर देखने को मिलता है।
नेक्स्ट उस फीचर की बात करूँ
देख सकते हैं यहाँ पे एक फोकस मोड का फीचर देखने को मिलता है। अगर ये फीचर ना हो तो एडिट में जाके इसको ऐड कर लीजिएगा। और यहाँ पे फोकस मोड का फीचर आपको दिखाता हूँ, इसको एनेबल करता हूँ तो यहाँ पे फाइव मिनट के लिए इसको ऑन कर दूंगा तो मैं फाइव मिनट तक अपने फ़ोन को यूज नहीं कर पाऊंगा। मान लीजिए आपको किसी स्टडी वगैरह पर वर्क करना है, आप फ़ोन वगैरह ज़्यादा आप यूज करते हो, अब लगता है मेरे को फ़ोन को यूज़ नहीं करना है, इसको स्टार्ट पर क्लिक कर दीजिए। फाइव मिनट तक आप चाहकर भी इस चीज़ को यूज़ नहीं कर पाओगे, इसीलिए इसका नाम रखा गया फोकस मोड। जो आप वर्क कर रहे हो उसी पे फोकस रखिए, हमें यूज मत कीजिए। तो ये आपको देखने को मिलता है फोकस मोड, जिसका टाइम वगैरह आप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, जितने टाइम के लिए लगा सकते हैं, कुछ भी आप यूज नहीं कर पाओगे, एग्जिट का भी ऑप्शन नहीं।
और नहीं मिलेगा।
नेक्स्ट चीज़ की बात करें तो वो मिलता है आपको मोबाइल की सेटिंग में और पर्सनलाइजेशन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखते काफ़ी सारे फीचर देखने को मिलेंगे। सबसे पहले आइकन वगैरह आपको कस्टमाइज वगैरह मैंने आपको बताया था किस प्रकार से कर सकते हैं। क्विक सेटिंग का शेप चेंज कर सकते हैं, मान लीजिए आइकन का तो चेंज कर सकते हैं, क्विक सेटिंग का इसका भी शेप चेंज कर दीजिए। मान लीजिए आपको सर्कल चाहिए, जो भी चाहिए, राउंडेड चाहिए, विंडो वाला चाहिए, तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं यार, मतलब इस चीज़ को भी कस्टमाइज कर सकते हैं यार। नेक्स्ट चीज़ की बात किया तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है फ़ॉन्ट को भी साइज आप छोटा बड़ा या जो भी आपको फ़ॉन्ट पसंद आते हैं, फ़ॉन्ट के डिज़ाइन वगैरह आपको चाहिए तो वो भी इसके अंदर आप चेंज वगैरह कर सकते हैं। और इस फ़ोन के अंदर आपको थीम वगैरह चेंज करना है तो थीम पे जाके काफ़ी सारे यहाँ पे थीम आप ओपन थीम स्टोर कीजिए और काफ़ी सारे आपको थीम देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट फीचर की बात की तो यहाँ पे कलर का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको कलर किस प्रकार के चाहिए, नोटिफिकेशन या इस इसको भी कस्टमाइज कर सकते हैं। मान लीजिए इस प्रकार का कलर चाहिए तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार के कलर हो जाएंगे। तो यहाँ पे अलग अलग प्रकार के कलर के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। कस्टम पे क्लिक करेंगे, जो भी आपको कलर पसंद आ रहा है वो यहाँ पे सेव कर दीजिए ऑटोमेटिक। और यहाँ से भाई साहब ये चीज़ भी आप वॉलपेपर को भी भाई साहब ये अलग लेवल की यार कस्टमाइजेशन दी है यार रियलमी वाले ने, बहुत अच्छा अच्छे फीचर इसके अंदर दिए हैं यार, मतलब हर एक चीज़ को कस्टमाइज वगैरह कर सकते हैं यार। ये मुझे बहुत अच्छा लगा यार। ये Realme UI 3.0 इसके अंदर आउट ऑफ द बॉक्स देखने को मिलता है, जिसकी वजह से इसमें और भी फीचर ऐड हो चुके हैं। तो ये देखते हैं बहुत सारे कस्टमाइजेशन के साथ यहाँ पे पर्सनलाइजेशन में ऑप्शन देखने को। अगले फीचर की बात किया तो इसके अंदर आपको गेमिंग फीचर भी देखने को मिलता है। गेम्स के अंदर जाएंगे, जो भी आपको गेम ऐड करना है कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास कोई गेम नहीं है तो मैंने फिलहाल के लिए ड्यू ऐप ऐड कर लिया और यहाँ पे मैं शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है, गेम मोड का ऑप्शन। तो फिलहाल के लिए इसको लेटर वगैरह कर देते हैं, फिलहाल के लिए इसको वापस स्टार्ट करते हैं और शॉर्टकट पर हम क्लियर करते हैं। तो यहाँ पे वॉइस चेंजर का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का भी फीचर आपको देखने को मिलता है। तो काफ़ी सारे यहाँ पे फीचर देखने को मिलते हैं। एडिट करके इसमें काफ़ी सारे फीचर आप ऐड भी वगैरह कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। गेम टर्बो का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है जो कि आपके गेमिंग लेवल को थोड़ा सा इन्हांस वगैरह कर। अब हम बात करने वाले हैं जैसे कि मैंने कैमरा के अराउंड यहाँ पर रिंग लाइट को एनेबल किया, तो इस प्रकार से आप भी किस प्रकार से एक्टिवेट कर सकते हो या ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को किस प्रकार से एक्टिवेट कर सकते हो।
कर देगा।
सिंपली आपको जाना है प्ले स्टोर में, प्ले स्टोर में आपको सर्च करना है AOD। AOD आप जैसे ही सर्च करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये वाली एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगी। इसको डाउनलोड करके अपने फोन के अंदर इंस्टॉल कर लीजिए और इसको ओपन कर लीजिए। अब यहाँ पे कुछ सेटिंग वगैरह आपको करनी पड़ेगी, जैसे कि आपको जो भी स्टिकर वगैरह पसंद है वो आप यहाँ से लगा सकते हैं।
और यहाँ पे हम चलते हैं इसमें बैक और यहाँ पे व्यू जो भी आपको वॉच पसंद आ रही है वो वॉच लगा लीजिए। और यहाँ पे बैकग्राउंड में जो भी आपको इफेक्ट चाहिए वो भी आप लगा सकते हैं। फॉन्ट स्टाइल को यहाँ पे लगा सकते हैं जो भी, जैसे कि मैंने बोल्ड कर रखा, और डेट किस हिसाब से दिखानी चाहिए वो यहाँ पे आप लगा सकते हैं। लगाने के बाद आपके फ़ोन के अंदर यहाँ पे आपको दिखाता हूँ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले किस प्रकार से वर्क करता है। और साथ साथ हम रिंग लाइट को पहले अनेबल कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। अब रिंग लाइट को अनेबल करने के लिए पहले तो क्या करना पड़ेगा, एक और एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। सिंपली आपको रिंग रिंग सर्च कर लेना है और यहाँ पे आपको देखते हैं चौथे नंबर पे ये एप्लीकेशन देखने को मिलेगी। अभी दिखाता हूँ दोनों का कॉम्बिनेशन किस प्रकार से देखने को मिलता है। अब इसको अपने फोन के अंदर इसको ओपन कर लीजिए, जैसे कि एट सेकंड दिखा रहा है ये। तो फिलहाल के लिए देखते हैं ओपन हो चुका है। अब यहाँ तो क्या करना होता है आपको, जैसे कि इसकी पोजीशन है ना, मतलब थोड़ी सी इधर उधर होती है, तो आपके इसके कैमरा के अराउंड इसको सिलेक्ट करना पड़ता है। जैसे कि ये होता है, मैंने ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिया, थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, तो इसकी पोजीशन आप कैमरा के अराउंड पूरा कर दीजिए। जैसे कि मैं इसको पूरा कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे देखते हैं
कैमरा की पोजीशन के अराउंड सेट करने के बाद जो भी आपको कलर चाहिए, रिंग लाइट के अलग कौन सा कलर आना चाहिए, येलो आना चाहिए, ब्लू आना चाहिए, जो भी आपको कलर रखना है वो रख सकते हैं। सिंपली ये हो जाएगा। अब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को भी हमने एक्टिवेट कर लिया और हमने इंस्टॉल कर लिया यहाँ पे कैमरा के अराउंड रिंग लाइट। ये देखते हैं सेटिंग वगैरह में भी आपको देखने को मिलेगा रिंग लाइट। अब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपको देखते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और प्लस रिंग लाइट का इफेक्ट देखने को मिलेगा।
तो कुछ इस प्रकार से
अब ये एजिंग लाइट जो मैंने एनेबल की, ये भी बताता हूँ किस प्रकार से आपको एक्टिवेट करना है। तो सिंपली ये आपको क्या करना, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाली एप्लीकेशन में जानी है और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है एज लाइटिंग। इस पे आप जाएंगे तो यहाँ पे जो भी आपको एनिमेशन चाहिए, इस प्रकार के चाहिए, इस प्रकार के चाहिए, जो भी एज लाइटिंग के एनिमेशन चाहिए वो यहाँ पे आप लगा सकते हैं। जो भी आप लगा लेंगे वो आपको यहाँ पे शो करने लगेगा और इस हिसाब से आपको देखने को मिलेगा और सेव वगैरह कर दीजिएगा और ये आपका डन एक्टिवेट हो जाएगा। तो यही देखने को मिलता है आपको Realme 9 Pro के अंदर कुछ tips and tricks और हिडन फीचर और जो भी सेटिंग थी मैंने आपको सब कुछ बता दी। I hope आज वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, टैग करेंगे, बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।